भगवन राम की नगरी में बंगलादेश में हिंदू मंदिर और महिलाओं पर हो रहे अत्याचार के विरोध में अब संत समाज में मुखर हो गए हैं आज संत समाज ने बंगणादेश के राश्टिय धोज को जलाया और इसके खिलाफ ही बंगणादेश की आर्मी के खिलाफ भी न रिबाजी की। दरशल बंगलादेश में सट्त परिवरतन की जद में हिन्दू के उपर अत्याचार बढ़ गया है बंगलादेश की प्रधानमंतिरी ने भारत में शटनल ले रखी है बंगलादेश में बसे हिंदू लेखिस के सिकार हो रहे हैं मंदिरों को तोड़ा जा रहा है हिंदू बहन बेटियों के साथ बलतकार किया जा रहा है जिसको लेकर आयोध्या के संत में खासा नाराज की है संत समा जब मुखर हो चुका है और हिंदू पर हो रहे उत्पीलन के विरोध में बंगलादेश के राश्टिये दोज को आज जलाया गया है संतों ने आरोप लगाते हुए कहा कि आई एस आई के साथ मिलकर बंगलादेश के मुसलमान नर्पिचास हो गए है बंगलादेश में हिंदू बहन बेटियों के साथ वलतकार हो रहा है संयुक्त राश्ट से अपील करते हुए कहा कि 24 घंटे के अंदर संयुक्त राश्ट इस मामले पर संग्यान ले नहीं तो भारत के 100 करोण हिंदू बंगलादेश के लिए कूच भी करेंगे इसमें जो तक्था पलट हुआ है बंगलादेश की आर्मी आई एस आई एस के इसारे पर उपद्रवियों से मिल करके हिंदू बेटियों के साथ, हिंदू महिलाओं के साथ बलादकार कर रही है हिंदू की दुकान लूट रही है घर जलाये जा रहे है, मंदी तोड़े जा रहे है, मूर्तिया तोड़े जा रही है और वहां जो है हिंदू महिलाओं के साथ लगातार बलादकार हिंदू की हत्या इसलिए आज जो है बंगला देश का राष्टी ध्वज लातों से कुचल करके मैंने जलाया है और सायूक तराष्टी से मेरा कहना है कि 24 घंटे के अंदर वहां की स्थिती पर कंट्रोल किया जाए नहीं तो भारत अगर कुछ करेगा तो बाद में चिलाना नहीं और वहां बंगला देश की अवकात इतनी है कि एक मिनट में वहां की आर्मी धूल में मिल जाएगी भारत सरकार से अपील है कि बंगला देश के हिंदू भारती हिंदू है वहां उनको नेशनल्टी नहीं दी गई और यहां आने नहीं दिया जा रहा है इसलिए उनको मरने के लिए नहीं छोड़ा जाएगा अगर भारत सरकार 24 घंटे में वहाँ एकसर नहीं लेती है तो 100 करोड हिंदू बंगला देश जाएगे आस्तर सास्तर लेके जाएगे अब वहाँ उपद्रिवों को धूल मिलाएंगे बंगला देश के मुले सारे आतंकबादी हो गए है अब जो 3 करोड यहाँ भारत में घुस पैट करके बंगला देशी मुले पड़े हुए है इनको लात मार के जल्दी बंगला देश भगाया जाए नहीं तो अब हम लोग चुप नहीं बैठेंगे